हाँ जी, गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का फिर से welcome है इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर मारवाड़ का इतिहास कर रहे हैं। मारवाड़ के शासक राठौड़ कहलाते थे, ठीक है। मारवाड़ के इतिहास की एक क्लास हो चुकी है जिसमें हमने rao jodha तक के जो शासक है उनको कवर किया था। चार सौ नवासी में rao jodha की मृत्यु हो जाती है, तो अब हम उसके आगे का जो पोर्शन है उसको कवर करेंगे, ठीक है। तो rao jodha के बाद में जो अगला इस वंश में शासक आ रहा है उसका नाम है सातल देव, ठीक है। सातल देव का जो शासनकाल है वो है चार सौ नवासी से चार सौ बानवे तक, चौदह सौ नवासी से लेकर चौदह सौ बानवे तक इसका शासनकाल माना गया है, ठीक है। सातल देव की अगर मेन मेन बात करें तो ये कौन था? जोधा का उत्तराधिकारी था, ठीक है। इसने एक नगर बसाया, ठीक है, जिसका नाम था सातलमेर। सातलमेर नगर बसाया और ये सातलमेर नगर जो है ये जैसलमेर में बसा रहा है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब देखो, ये जो सातलदेव है इसके काल में एक अजमेर का प्रशासक था जिसका नाम था मल्लू खां, ठीक है। अजमेर का सूबेदार था मल्लू खां। एक व्यक्ति जो कि मेड़ता का प्रशासक है जिसका नाम है घुड़ले खां, घुड़ले खां, ठीक है। मल्लू खां घुड़ले खां को आदेश देता है कि जाओ और मारवाड़ के ऊपर आक्रमण करो। तो घुड़ले खां मारवाड़ के ऊपर आक्रमण करने के लिए आता है, ठीक है। तो जैसे ये मारवाड़ में एंटर होता है तो इसको एक सौ तीस कन्याएं, ठीक है, एक सौ तीस कन्याएं गणगौर पूजन करती हुई मिलती है, ठीक है। तो ये घुड़ले खां क्या करता है, एक सौ तीस कन्याओं को उठाकर ले जाता है, इनका अपहरण कर लेता है और इन कन्याओं को लेकर मेड़ मेड़ता पहुंच जाता है। मेड़ता पड़ता है नागौर में, ठीक है, तो मेड़ता पहुंच जाता है। सातल देव इस घुड़ले खां का पीछा करते हैं और घुड़ले खां को पकड़ लेते हैं। तो घुड़ले खां और सातल देव के बीच में एक युद्ध होता है जिसका नाम है पीपाड़ का युद्ध, पीपाड़ का युद्ध। और ये युद्ध हुआ है चौदह सौ बानवे में, ठीक है। पीपाड़ का युद्ध किस किस के बीच हुआ है? तो ये हुआ है सातल देव वर्सेज घुड़ले खां के बीच, ठीक है। सातल देव और घुड़ले खां के बीच में होता है, ठीक है। सातल देव इस युद्ध में घुड़ले खां को मार देते हैं, घुड़ले खां की गर्दन काट कर वापस से मारवाड़ ले आते हैं, ठीक है। और एक सौ तीस कन्याओं इनको भी मुक्त करवा देते हैं, ठीक है।
तो घुड़ले खां का सर काटकर जब ये मारवाड़ ले आते हैं तभी से मारवाड़ में एक परंपरा शुरू हो जाती है जिसे कहा जाता है घुड़ला नृत्य परंपरा। ठीक है, घुड़ला नृत्य परंपरा। तो घुड़ला नृत्य परंपरा कैसे शुरू हुई है? घुड़ले खां को जब इन्होंने सातल देव ने मार डाला और इन इसके सर को लेकर वापस आए, तब से मारवाड़ के अंदर गणगौर के दिन यानी कि चैत्र कृष्ण अष्टमी के दिन घुड़ला नृत्य किया जाता है। और घुड़ला नृत्य की जो परंपरा है वो घुड़ले खां के मारे जाने से शुरू हुई है। ठीक है, तो घुड़ला नृत्य आपको याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है। ठीक है, अब ये जो सातल देव है, सातल देव की रानी है जिनका नाम है फूला भाटियानी। ठीक है, इनकी पत्नी का नाम है फूला भाटियानी। तो सातल देव की पत्नी फूला भाटियानी जोधपुर में एक तालाब का निर्माण करवा रही है, वो भी आपको ध्यान रखना है, फूले लाओ तालाब। ठीक है, फूले लाओ तालाब। तो इसकी जो रानी है सातल देव की, फूला भाटियानी है, जोधपुर में फूले लाओ तालाब का निर्माण करती है। ये बात हो गई मेन मेन सातल देव की। ठीक है, सातल देव के बाद में अगर हम बात करें तो नेक्स्ट इस वंश में जो शासक आ रहा है उसका नाम है rao suja. सातल देव के बाद नेक्स्ट जो इस वंश में शासक आया है उसका नाम है rao suja. rao suja. और rao suja का जो शासनकाल है वो चौदह सौ बानवे से लेकर पंद्रह सौ पंद्रह तक है। ठीक है, rao suja के बारे में बस एक दो बातें याद रखनी है कि देखो rao suja जो था इसके समय बीकानेर का राजा था, बीकानेर का शासक था जिसका नाम था राव बीका। जोधा का सबसे बड़ा पुत्र था और एकदम पितृभक्त व्यक्ति था ये। जोधा ने इसको कहा कि भाई तुम कहीं और चले जाओ, तो जो अपने पिता के कहने पर इसने मारवाड़ राज्य को छोड़ दिया और नया राज्य बीकानेर राज्य की इसने स्थापना करी। तो जोधा का ये सबसे बड़ा पुत्र था। ठीक है, देखो जब जोधा की मृत्यु हो गई तो जो राव बीका है, राव बीका ने rao suja को कहा कि भाई जोधा के तेरह राजकीय चिन्ह हैं, ठीक है, वो मुझे चाहिए। क्या जोधा से न तो मुझे संपत्ति चाहिए न मुझे और कुछ चाहिए, मुझे बस मेरे पिता हैं rao jodha, उनके तेरह राजकीय चिन्ह हैं जो मुझे चाहिए। ठीक है, तो राव बीका rao suja से तेरह राजकीय चिन्हों की मांग करते हैं, जोधा के तेरह राजकीय चिन्हों की। rao suja ये चिन्ह देने से मना कर देते हैं, तो राव बीका और सुजा दोनों के बीच में युद्ध हो जाता है। इस युद्ध में राव बीका जो है वो सुजा को पराजित कर देते हैं और इस युद्ध में सुजा का पुत्र राव बाघा राव बाघा मारा जाता है। ठीक है, और इस युद्ध में विजेता बनता है बीका। लेकिन बीका देखो मारवाड़ पे कब्जा नहीं करता है, बीका जो है वो अपने तेरह राजकीय चिन्ह लेता है और वापस से बीकानेर लौटकर आ जाता है। ये अपने पिता की मृत्यु का इंतजार कर रहा होता है। ठीक है, उनके मरने के बाद ये अपने जो पिता से संबंधित राज चिन्ह है उन्हें लेने आता है। ठीक है, तो ये हो गया rao suja. rao suja के बाद में नेक्स्ट जो इस वंश में शासक आ रहा है उसका नाम है गांगा। ठीक है, इसका भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, गांगा में से काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट जो शासक आ रहा है इस वंश में वो आ रहा है राव गांगा, या इसी को कहा जाता है गंगदेव। ठीक है, अगर इसके शासनकाल की बात करें तो पंद्रह सौ पंद्रह से लेकर पंद्रह सौ इकतीस तक इसका शासनकाल हमको देखने को मिलता है। ठीक है, राव गांगा की अगर बात की जाए तो देखो राव गांगा ने सांगा से मित्रता कर ली। ठीक है, सांगा, राणा सांगा मेवाड़ का शासक था, तो राव गांगा ने सांगा से मित्रता करी और अपनी प्रारंभिक समस्याओं को सॉल्व कर लिया। मेवाड़ मारवाड़ में जो युद्ध होता था उन युद्धों को इसने बंद करवा दिया। ठीक है, सांगा से मित्रता करके। दूसरी बात आपको गांगा की ध्यान रखनी है, ये जो गांगा है, गांगा तथा इसके पुत्र मालदेव राठौड़ ने मालदेव ने खानवा के युद्ध में भाग लिया था। ठीक है, खानवा युद्ध में भाग लिया था। और गांगा के बारे में क्या ध्यान रखनी है बात, तो मोस्ट इंपोर्टेंट बात ध्यान रखनी है कि खानवा के युद्ध का पहला जो नगाड़ा है वो गांगा ने बजाया था। ठीक है, खानवा युद्ध का पहला नगाड़ा, ठीक है, गांगा ने बजाया। ये भी बात आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किसने पहला नगाड़ा बजाया है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम गांगा की बात करें तो गांगा के निर्माण कार्य आपको ध्यान रखने हैं। जो गांगा है, गांगा के निर्माण कार्य आपको ध्यान में रखने हैं। गांगा का पहला निर्माण कार्य है कि इसने गंगा बावड़ी बनवाई, ठीक है, गंगा बावड़ी। दूसरा इसका निर्माण या आपको याद रखना है कि इसने गंगा लाव तालाब बनाया, ठीक है। और तीसरी भी आप याद रखनी है कि इसने गंग श्याम मंदिर का निर्माण करवाया। और ये तीनों चीजें कहां कहां बनवाई, तो jodhpur में बनवाई है, ठीक है। ये गांगा की बातें याद करनी है। अब गांगा की मृत्यु कैसे हुई, इसके ऊपर भी दो मत आपको दिखाई देते हैं। तो राव गांगा की मृत्यु से संबंधित मत भी आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। तो जैसे राव गांगा जो है, इसकी मृत्यु हुई है पंद्रह सौ इकतीस में। तो इसके मृत्यु के दो वो है पक्ष हैं, दो तर्क हैं। पहला तर्क कहता है, ठीक है, मारवाड़ी इतिहासकारों के अनुसार, ठीक है, मारवाड़ी इतिहासकारों के अनुसार, यानी कि मारवाड़ के jodhpur के जो इतिहासकार है वो इसके मृत्यु का कारण बताते हैं कि ये जो गांगा था ये अफीम बहुत खाता था, तो एक दिन अफीम के नशे में राव गांगा मेहरानगढ़ दुर्ग की खिड़की से नीचे गिर जाता है और इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो मारवाड़ी इतिहासकार गांगा की मृत्यु का कारण बताते हैं कि अफीम के नशे में मेहरानगढ़ दुर्ग की खिड़कियों से नीचे गिरने से इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। तो मारवाड़ी इतिहासकार तो अफीम वाला रीजन देते हैं कि भैया अफीम से इसकी मृत्यु हुई है। दूसरा रीजन आपको ध्यान रखना है श्यामल दास का, कविराज श्यामल दास, ठीक है, वीर विनोद वाले। श्यामल दास ये कहते हैं कि जो गांगा है, गांगा की मृत्यु नहीं हुई, गांगा को उसके पुत्र मालदेव राठौड़ ने मेहरानगढ़ दुर्ग की खिड़कियों से धक्का दे दिया, ठीक है, जिससे इसकी मृत्यु हो गई, ठीक है। तो श्यामल दास क्या कहते हैं कि जो गांगा की मृत्यु है वो मालदेव द्वारा धक्का देने से हुई, ठीक है, इसने मेहरानगढ़ दुर्ग की खिड़कियों से गांगा को धक्का दे दिया और गांगा की मृत्यु हो गई। तो इस वंश का पितरंता शासक कौन हो गया? पहला पितरंता शासक हो गया इसका मालदेव राठौड़, ठीक है।
ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मारवाड़ के राठौड़ वंश का पहला पितृहंता शासक कौन है, तो वो है राव मालदेव राठौड़। अब इस वंश का जो अग है, ये मेन मेन बातें हो गई गांगा की या गंगदेव की। नेक्स्ट जो इस वंश में शासक आ रहा है उसका नाम है मालदेव। ठीक है, तो मालदेव के बारे में अब हम नोट डाउन करना शुरू करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, मालदेव से बहुत ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट इस वंश में शासक आ रहा है मालदेव। मालदेव के अगर शासनकाल की बात की जाए तो मालदेव का शासनकाल है पंद्रह सौ इकतीस से लेकर पंद्रह सौ बासठ तक इसका शासनकाल मिलता है। इसके समकालीन शासक, समकालीन दिल्ली शासक, इसके काल में दिल्ली में शासक कौन कौन थे, तो पहला था हुमायूं, फिर हुमायूं के बाद में आ गया शेरशाह सूरी, और उसके बाद में आ गया अकबर। तो तीन मुगल सॉरी तीन जो बादशाह हैं वो इसके समकालीन रहे, ये और ये दो तो मुगल थे और शेरशाह सूरी ये अफगान था। ठीक है, शेरशाह सूरी मुगल नहीं था, तो ये इसके समकालीन शासक हो गए। अब देखो मालदेव के बारे में कुछ कथन है, वो कथन आपको याद रखने हैं। मालदेव के बारे में कथन आपको याद रखने हैं। तो देखो पहला कथन जो मालदेव के बारे में आपको याद रखना है वो याद रखना है अबुल फजल प्लस निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया। ठीक है, ये दोनों मालदेव राठौड़ को हसमत वाला शासक कहते हैं। हसमत वाला शासक, हसमत वाला शासक का मतलब हो गया ठाठ बाट वाला शासक, ठाठ बाट वाला शासक। ठीक है, ये क्वेश्चन एक बार आर ए एस एग्जाम में पूछा गया है कि हसमत वाला शासक किसे कहा गया है अबुल फजल के द्वारा, तो मालदेव राठौड़ को। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दूसरा आपको ध्यान रखना है फरिश्ता, इतिहासकार है एक जिसका नाम है फरिश्ता। फरिश्ता मालदेव राठौड़ को भारत का सबसे शक्तिशाली शासक कहता है, भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताता है। ठीक है, अब हम बात करें बदायूनी की। बदायूनी, बदायूनी भी इतिहासकार है। ठीक है, ये जो था हल्दी घाटी के युद्ध में था, राजपूतों की दाढ़ी से अपनी मतलब खून से अपनी दाढ़ी भिगोई थी इसने, हल्दी घाटी के युद्ध का एकमात्र इतिहासकार था। बदायूनी जो है ये मालदेव राठौड़ को पुरुषार्थी राजकुमार कहता है कि ये पुरुषार्थी राजकुमार है। ठीक है, तो ये मेन मेन कथन आपको मालदेव राठौड़ के बारे में ध्यान रखना है। ठीक है, मालदेव राठौड़ जब पंद्रह सौ इकतीस में शासक बना, उससे पहले इसकी ड्यूटी कहाँ थी? तो शासक बनने से पहले शासक बनने से पहले ये है सोजत पाली में था। ठीक है, तो पाली का प्रशासक था ये। मारवाड़ का शासक बनने से पहले सोजत पाली का ये प्रशासक था। तो देखो ये मेन मेन बातें हो गई मालदेव राठौड़ के बारे में। अब हम बात करेंगे मालदेव राठौड़ की विजयों की। ठीक है, तो नेक्स्ट जो है वो बात आती है मालदेव राठौड़ की विजय। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से थोड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, मालदेव राठौड़ की विजय। ठीक है, तो विजय के लिए हमें ध्यान रखना है कि जो मारवाड़ है इसके आस पड़ोस में कौन कौन से शासक हैं। ठीक है, तो देखो ये हो गया मारवाड़। ठीक है, मारवाड़ के अगर पड़ोस में बात की जाए तो सबसे ऊपर ऊपर पड़ता है बीकानेर। ठीक है, और जो बीकानेर है, बीकानेर का शासक था इस वक्त जेतसी। ठीक है, बीकानेर का शासक था राव जेतसी। अगर बात की जाए नागौर की, बीकानेर के पास में क्या है? नागौर। ठीक है, तो नागौर का जो शासक था वो था दौलत खां। ठीक है, नागौर के बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आ जाता है मेड़ता प्लस अजमेर। मेड़ता और अजमेर का जो शासक था वो था बीरमदेव, बीरम देव। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें तो यहां पड़ता है भाद्राजून, भाद्राजून, और भाद्राजून का जो शासक था वो था वीर सिंहाल। ठीक है, भाद्राजून के जस्ट पास में पड़ता है जालोर, जालोर का शासक था सिकंदर खां। ठीक है, और लास्ट यहां अगर बात की जाए तो यहां पड़ता है सिवाना, ठीक है। और जो सिवाना है, सिवाना का शासक था डूंगरसी भाटी, डूंगरसी भाटी, ठीक है। तो ये इसके जोधा के आस पड़ोस के शासक हो गए, ठीक है। तो जोधा की अगर विजयों की बात की जाए तो जोधा की जो सबसे पहली विजय थी वो थी भाद्राजून विजय, ठीक है। और ये विजय इसने ली है पंद्रह सौ इकतीस बत्तीस में। शासक बनते ही जो इसकी सबसे पहली विजय थी मालदेव राठौड़ की, वो भाद्राजून विजय थी। ये क्या करता है, भाद्राजून के शासक वीर सिंहाल को पराजित करता है और भाद्राजून के ऊपर अधिकार कर लेता है, ठीक है। सेकंड नंबर अगर हम बात करें तो इसकी जो दूसरी विजय है वो इसने करी थी जालोर के ऊपर, ठीक है। जालोर जो है इसने पंद्रह सौ चौंतीस में जीता था। जालोर के शासक सिकंदर खां को पराजित किया और पंद्रह सौ चौंतीस के अंदर इसने जालोर के ऊपर कब्जा कर लिया, ठीक है। तो इस तरह से जालोर का भी काम तमाम हो गया, इसका भी काम तमाम हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं नागौर पर। तो देखो जो नागौर का शासक है दौलत खां, दौलत खां जोधा सॉरी दौलत खां मालदेव राठौड़ जो है, मालदेव राठौड़ की सहायता से ही नागौर का शासक बनता है, ठीक है। दौलत खां और मालदेव राठौड़ के बीच में जो विवाद का मुख्य कारण है वो था दरिया जोश हाथी, दरिया जोश हाथी, ठीक है। ये जो दरिया जोश हाथी है ये दौलत खां का हाथी था, ठीक है। लेकिन दौलत खां इस दरिया जोश हाथी को मालदेव राठौड़ को न देकर बीरमदेव को दे देता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इससे जो ये मालदेव राठौड़ है ये नाराज हो जाता है, ठीक है, नाराज हो जाता है और नागौर के शासक दौलत खां के साथ में हीराबाड़ी का युद्ध लड़ता है, हीराबाड़ी युद्ध, और ये युद्ध हुआ है पंद्रह सौ पैंतीस में, ठीक है। तो हीराबाड़ी के युद्ध में जो मालदेव है, मालदेव दौलत खां को पराजित करता है पंद्रह सौ पैंतीस में और नागौर पर भी कब्जा कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें तो इसकी जो चौथी विजय है, ये देखो ये तीसरी विजय हो गई। अब इसकी जो चौथी विजय है मालदेव राठौड़ की, वो इसने करी थी डूंगरसी भाटी के ऊपर। सिवाना को इसने जीता था और सिवाना को इसने जीता था उन्नीस सॉरी पंद्रह सौ अड़तीस में, मैं उन्नीस सौ अड़तीस में पहुंचने लगे, ठीक है। तो कब जीता ये? पंद्रह सौ अड़तीस में इसने जीता है, ठीक है।
अब देखो मालदेव राठौड़ जो है ये क्या करता है कि मेड़ता के शासक, मेड़ता और अजमेर के शासक बीरमदेव के ऊपर हमला कर देता है। ठीक है, बीरमदेव पर हमला करता है और मेड़ता और अजमेर को जीत लेता है। ठीक है, लेकिन बीरमदेव जो है ये भागकर चला जाता है शेर शाह सूरी के पास, शेर शाह सूरी के पास। शेर शाह सूरी कहाँ है? तो ये दिल्ली में बैठा है। ठीक है, शेर शाह सूरी के पास चला जाता है बीरमदेव और मालदेव राठौड़ के खिलाफ सहायता मांगता है और मालदेव राठौड़ के खिलाफ शेरशाह सूरी को भड़का भी देता है। ठीक है, तो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि मालदेव राठौड़ को सॉरी शेरशाह सूरी को मालदेव राठौड़ के खिलाफ भड़काने वाला व्यक्ति कौन है? तो वो व्यक्ति हो गया बीरमदेव। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अब बच गया देखो कौन, बीकानेर वाला। तो नंबर छह जो इसकी विजय है वो बीकानेर पर हुई है। ठीक है, देखो इनके बीच में साहेबा या पाहेबा का युद्ध हुआ। साहेबा या पाहेबा का जो युद्ध है ये पंद्रह सौ बयालीस के अंदर हुआ है। ठीक है, इस युद्ध में मालदेव राठौड़ जो है इसके सेनापति है जिनका नाम है जेता प्लस कुंपा। ठीक है, ये जेता और कुंपा क्या करते हैं, बीकानेर के ऊपर हमला करते हैं, राव जेतसी को मार देते हैं और बीकानेर के ऊपर कब्जा कर लेते हैं। ठीक है, तो राव जेतसी की जब मृत्यु हो जाती है तो राव जेतसी का पुत्र जिसका नाम है कल्याणमल, ठीक है, राव जेतसी का जो पुत्र है कल्याणमल, ये भी पहुंच जाता है किसके पास, शेरशाह सूरी के पास। ठीक है, तो शेरशाह सूरी के पास बीरमदेव भी पहुंच रहा है और शेरशाह सूरी के पास में जेतसी तो मर गया, तो जेतसी का बेटा कल्याणमल भी शेरशाह सूरी के पास में पहुंच जा रहा है। ठीक है, तो इनके बीच में जो है युद्ध होगा, ठीक है, गिरी सुमेल का युद्ध। लेकिन उससे पहले एक दो बातें और है वो हम और कर लेते हैं। ठीक है, तो शेरशाह सूरी और मालदेव के बीच युद्ध कराने से पहले एक दो बातें आपको और ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो ये पूरी कहानी हो गई मालदेव राठौड़ की विजयों की। अब देखो हम बात करते हैं मालदेव राठौड़ का जैसलमेर से संबंध। ठीक है, जैसलमेर भी देखो इसका एक पड़ोसी राज्य था। ठीक है, तो मालदेव प्लस जैसलमेर संबंध, ठीक है, मालदेव और जैसलमेर के संबंध। देखो जैसलमेर जो है, जैसलमेर का शासक था जिसका नाम था लूणकर्ण, लूणकर्ण, ठीक है। इसकी पुत्री है जिसका नाम है उमादे भाटियाणी, ठीक है। जैसलमेर के शासक भाटी शासक थे, तो इसकी पुत्री है उमादे भाटियाणी। और मारवाड़ का शासक है मालदेव राठौड़, ठीक है। तो मारवाड़ का शासक हो गया मालदेव राठौड़। अब देखो ये जो लूणकरण है ये अपनी पुत्री उमादे भाटियाणी का विवाह मालदेव राठौड़ के साथ में करता है पंद्रह सौ छत्तीस के अंदर, ठीक है। उमादे भाटियाणी जो है ये मालदेव राठौड़ से किसी बात पर नाराज हो जाती है और नाराज होकर उमादे भाटियाणी चली जाती है तारागढ़ दुर्ग में। तारागढ़ दुर्ग ये कहां पड़ेगा? तो अजमेर वाला, सर्वाधिक आंतरिक आक्रमण झेलने वाला दुर्ग है तारागढ़ दुर्ग, ठीक है। तो उमादे भाटियाणी चली गई तारागढ़ दुर्ग, नाराज हो गई मालदेव से, और जीवन भर ये मालदेव राठौड़ से नाराज रही और जीवन भर ये तारागढ़ दुर्ग में ही रही। इसीलिए ये जो उमादे भाटियाणी है ये इतिहास के अंदर रूठी रानी, रूठी रानी मानमती उमादे भाटियाणी के नाम से प्रसिद्ध हुई है, ठीक है, रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हुई है, ठीक है। तो ये जो रूठी रानी वाला है ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, बहुत ध्यान रखना, ठीक है। मालदेव राठौड़ की पत्नी है, इससे नाराज हो जाती है, जीवन भर तारागढ़ दुर्ग में रहती है, इसीलिए इतिहास में इसे रूठी रानी कहा गया है। और रूठी रानी का अगर महल पूछा जाए तो रूठी रानी का महल हो गया तारागढ़ दुर्ग अजमेर। रूठी रानी का महल भी पूछ सकते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब देखो शेरशाह सूरी ने जब मारवाड़ पर आक्रमण किया था उससे पहले मालदेव राठौड़ ने इस रूठी रानी उमादे भाटियानी को मनाने के लिए एक आदमी को भेजा था, ठीक है। तो मालदेव राठौड़ का एक दरबारी था जिसका नाम था ईसरदा बारहट, ठीक है, तो मालदेव राठौड़ ने शेरशाह सूरी के आक्रमण से पूर्व इस उमादे भाटियानी को मनाने के लिए ईसरदा बारहट को भेजा था। ईसरदा बारहट इस उमादे भाटियानी को मनाकर मेहरानगढ़ दुर्ग के एकदम गेट तक भी ले आया था। लेकिन यहीं पर एक ही औरत थी जिसका नाम था आशा बारहट। आशा बारहट, ठीक है, आशा बारहट के दोहे सुनकर ये जो उमा भाटियानी है ये वापस से तारागढ़ चली गई। ठीक है, अब इसने दोहों में कुछ इसको ताने मारे, उन तानों को सुनकर ये वापस से नाराज होकर तारागढ़ दुर्ग चली गई। ठीक है, तो ईसरदा बारहट भी ध्यान रखना, मनाने वाला। ठीक है, और ये जो आशा बारहट है इसके दोहे सुनकर रूठी रानी वापस तारागढ़ चली गई। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अब ये जो मालदेव राठौड़ है ना, मालदेव राठौड़ शेरशाह सूरी और हुमायूं का जब युद्ध होता है तो उस युद्ध में हुमायूं को सहायता देने का प्रस्ताव देता है, लेकिन हुमायूं की ये सहायता नहीं कर पाता है। तो शेरशाह सूरी से कई रीजनों से चिढ़ा हुआ है। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं शेरशाह सूरी और मालदेव राठौड़ के बीच में युद्ध हुआ। उस युद्ध का नाम है गिरी सुमेल का युद्ध, giri sumel yudh, या इसको जेतारण युद्ध भी कहा जाता है। ठीक है, कब हुआ है तो पंद्रह सौ चौवालीस, पांच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस को यह युद्ध हुआ है। और किस स्थान पर हुआ है तो पाली में ये युद्ध हुआ है। ठीक है, अब देखो अगर बात करें ये किस किस के बीच हुआ है तो हमें पता ही है कि ये जो युद्ध है ये शेरशाह सूरी वर्सेज मालदेव राठौड़ के बीच में हुआ है। ठीक है, अगर शेरशाह सूरी की बात की जाए तो शेरशाह सूरी के साथ में इसमें बीरमदेव भी था और इसके साथ में कल्याणमल भी था, बीकानेर वाला। ठीक है, मालदेव राठौड़ की बात करें तो मालदेव राठौड़ के साथ में जेता व कुंपा ये थे, इसके सेनापति थे। ठीक है, तो देखो अगर बात की जाए कि जेता और कुंपा, इन दोनों ने शेरशाह सूरी की सेना के ऊपर भयानक हमला कर दिया। ठीक है, मालदेव राठौड़ जो है ये पीछे से सेना लेके आता है। मालदेव राठौड़ देखो जेता और कुंपा को है ना युद्ध करने के लिए आगे भेज देता है और खुद पीछे से सेना लेकर आ रहा होता है। ठीक है, तो जेता और कुंपा शेरशाह सूरी के ऊपर बड़ी जबरदस्त तरीके से हमला कर देते हैं। ठीक है, शेरशाह सूरी जो है इस हमले से थोड़ा सा डगमगा जाता है, लेकिन शेरशाह सूरी को खबर मिलती है कि मालदेव राठौड़ और ज्यादा सेना लेकर आ रहा है। तो शेरशाह सूरी कहता है भाई अब तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो यहां पर शेरशाह सूरी जो है ये अफवाह उड़ाता है कि जेता और कुंपा जो मालदेव राठौड़ के सेनापति हैं वो मुझसे मिल गए हैं। ठीक है, यानी कि शेरशाह सूरी द्वारा अफवाह उड़ाई जाती है कि जेता और कुंपा अब शेरशाह सूरी से जाकर मिल गए हैं। ये खबर मालदेव राठौड़ को मिलती है, तो मालदेव राठौड़ युद्ध भूमि की तरफ नहीं आता है, मालदेव राठौड़ जोधपुर निकल जाता है और फिर जोधपुर से मालदेव राठौड़ सिवाना निकल जाता है। ठीक है, अगर मालदेव राठौड़ इस युद्ध में पहुंचता तो शेरशाह सूरी की हार निश्चित थी। ठीक है, लेकिन शेरशाह सूरी अफवाह उड़ा देता है और मालदेव राठौड़ वापस से लौट जाता है। ठीक है, अब देखो इस युद्ध के बाद में शेरशाह सूरी का एक कथन है, वो कथन आपको याद रखना है। शेरशाह सूरी बड़ी मुश्किल से इस युद्ध को जीत पाता है, इसीलिए शेरशाह सूरी एक कथन कहता है कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत खो बैठता। ठीक है, ये कथन है शेरशाह सूरी का। तो किस युद्ध के बाद कहा है, किसके बारे में कहा है, ये सब आपको ध्यान रखना है, किसका कहा गया ये कथन है। ठीक है, अब अगर बात करें तो देखो शेरशाह सूरी ने गिरी सुमेर का युद्ध जीता, उसके बाद शेरशाह सूरी ने जोधपुर पर अधिकार कर लिया। ठीक है, जोधपुर दुर्ग पर यानी मेहरानगढ़ दुर्ग पर इसने अधिकार कर लिया और जोधपुर पर अधिकार करके ख्वास खां ख्वास खां को जोधपुर प्रशासक बना दिया। ठीक है, जोधपुर देख लो, मारवाड़ देख लो, एक ही बात है। तो ख्वास खां को मारवाड़ का इसने प्रशासक बना दिया। ये बात हो गई हमारे गिरी सुमेर या जेतारण के युद्ध की। ठीक है, और देखो अगर हम बात करें इसकी मालदेव राठौड़ की, तो मालदेव राठौड़ के बारे में आपको एक दो बातें और ध्यान रखनी है। अब देखो मालदेव राठौड़ कहां बैठा है, सिवाना में बैठा है। ठीक है, अब हमको बात करनी है हरमाड़ा का युद्ध। हरमाड़ा का युद्ध, हरमाड़ा का युद्ध जो है ये हुआ है पंद्रह सौ सत्तावन में। हरमाड़ा पड़ता है जयपुर के पास, ठीक है। पंद्रह सौ सत्तावन में ये युद्ध हुआ है। ये युद्ध किस किस के बीच हुआ है? तो ये युद्ध हुआ है हाजी खां पठान, ठीक है, वर्सेज उदय सिंह, मेवाड़ वाला है, ठीक है। अभी इसमें जो मालदेव राठौड़ है, मालदेव राठौड़ हाजी खां की सहायता करता है, ठीक है। और एक महिला है जिसका आपको नाम ध्यान रखना, रंग राय, रंग राय महिला। इस रंग राय महिला को लेकर ये युद्ध हुआ है। देखो रंगराय महिला जो थी ये एक मतलब एक वेश्या थी, ठीक है। उदय सिंह भी इसका नाच गाना देखने जाते थे और ये हाजी का पठान भी इसका नाच गाना देखने जाते थे। एक दिन दोनों पी लेते हैं और पीकर कहते हैं रंग राय मेरी है, रंग राय मेरी है, ऐसे बोलकर दोनों लड़ जाते हैं। तो इनके बीच में युद्ध हो जाता है, हरमाड़ा का युद्ध, ठीक है। इस युद्ध में मालदेव राठौड़ हाजी खां पठान की सहायता करते हैं। तो इस युद्ध में जो विजेता बनते हैं वो हाजी खां पठान बन जाता है, उदय सिंह इस युद्ध में हार जाते हैं, ठीक है। अब देखो अगर हम बात करें मारवाड़ी ख्यातों की, तो मारवाड़ी ख्यात मालदेव राठौड़ को मालदेव राठौड़ को बत्तीस युद्धों का विजेता बताती है। मारवाड़ी ख्यात कहती है कि जो मालदेव राठौड़ है ये बत्तीस युद्धों का विजेता है। और मालदेव राठौड़ के जो सेनापति है जेता और कुंपा, ठीक है, जेता और कुंपा जो गिरी सुमेल के युद्ध में मारे जाते हैं, ठीक है, मारे जाएंगे गिरी सुमेल के युद्ध में। तो जेता और कुंपा जो है ये निन्यानवे युद्धों के विजेता हैं। ये बात कौन कह रहा है? तो ये बात कह रही है मारवाड़ी ख्यात, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें जोधा इसके बारे में, मालदेव राठौड़ के बारे में, तो आपको मालदेव राठौड़ के निर्माण कार्य याद रखने हैं, मालदेव राठौड़ के निर्माण कार्य, ठीक है। तो पहला इसका निर्माण कार्य आपको ध्यान रखना है कि इसे मेहरानगढ़ दुर्ग का मेहरानगढ़ दुर्ग का आधुनिक निर्माता कहा जाता है, आधुनिक निर्माता कहा जाता है। देखो मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण चौदह सौ उनसठ में किया गया था rao jodha के द्वारा, कल वाली क्लास में मैं पढ़ा था। लेकिन मेहरानगढ़ दुर्ग जो है, इस दुर्ग के चारों तरफ बाउंड्री बनवाने का, परकोटा बनवाने का काम जो है वो किसके द्वारा किया गया? मालदेव राठौड़ के द्वारा किया गया। इसीलिए मालदेव राठौड़ को मेहरानगढ़ दुर्ग का आधुनिक निर्माता कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा इसने मालकोट दुर्ग, मालकोट दुर्ग बनाया। ठीक है, मालकोट दुर्ग इसने कहां बनाया? तो मेड़ता नागौर में। ठीक है, पोकरण दुर्ग का निर्माण, पोकरण दुर्ग, जो पोकरण दुर्ग है जैसलमेर में, उसका निर्माण करने वाला व्यक्ति भी मालदेव राठौड़ ही है। और अगर इसका फोर्थ निर्माण कार्य देखा जाए तो इसने शेरपुर या धौलपुर दुर्ग बनवाया, और ये दुर्ग बनवाया इसने धौलपुर में। ठीक है, तो ये हो गए जोधा के, मालदेव राठौड़ के निर्माण कार्य। ठीक है, बार बार जोधा याद आ रहा है। ठीक है, तो ये इसके निर्माण कार्य हो गए। अब हमें बात करनी है मालदेव राठौड़ के पुत्रों की। ठीक है, तो यहां तक होप आपको समझ में आया होगा। अब ये जो मालदेव राठौड़ है, इसकी तीन संतानें हैं। ठीक है, इसकी तीन संतानों का आपको ध्यान में रखना है। देखो पहली जो संतान है इसकी वो है राव चंद्रसेन। ठीक है, दूसरी जो संतान है इसकी उसका नाम है मोट उदय सिंह। उदय सिंह, एक मेवाड़ में भी उदय सिंह था, ये वो उदय सिंह नहीं है, ये उदय सिंह है, इसे मोटा राजा उदय सिंह कहा जाता है। ठीक है, मोटा राजा उदय सिंह। और एक आपको ध्यान रखना है राम, इसके एक बेटे का नाम था राम। ठीक है, तो मालदेव राठौड़ की जो मृत्यु है वो पंद्रह सौ बासठ में होती है, लेकिन अपनी मृत्यु से पहले मालदेव राठौड़ अपने साम्राज्य को अपने बेटों में बांट देता है। ठीक है, मालदेव राठौड़ देखो राम से तो नाराज रहता है, इसलिए राम को निर्वासित कर देता है। ठीक है, ये निर्वासित होकर पहुंच जाता है अकबर के पास में।
ठीक है, मोटा राजा उदय सिंह है, इसको दे दी जाती है फलोदी, तो भाई तू फलोदी का शासक बन जा। और राव चंद्रसेन को मारवाड़ का शासक बनाया जाता है। ठीक है, तो राव चंद्रसेन इस वंश में आने वाला अगला शासक होगा। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम इस राव चंद्रसेन को कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट शासक है, महाराणा प्रताप से पहले अकबर से युद्ध करने वाला व्यक्ति राव चंद्रसेन है। प्रताप का अग्रगामी कहा जाता है, मारवाड़ का भूला बिसरा नायक कहा जाता है। बहुत से क्वेश्चन इसके ऊपर बनते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये शासक है, इसे हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। ठीक है, तो ये जो पूरी कहानी थी ये मालदेव राठौड़ की कहानी थी। ठीक है, होप आप लोगों को समझ में आया होगा। तो अगर आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दीजिए, जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी ऑन कर दीजिए ताकि ऐसी नई नई क्लासें जब भी आए तब आपको उसकी जानकारी हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करो, इन नोट्सों को याद करो, इसके बाहर कहीं कुछ भी नहीं जाना है। ठीक है, ऐसे ही पढ़ते रहो, अपने कर्तव्य पथ पर बढ़ते रहो। ओके जी, बाय बाय।